नमस्कार, जय जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की पंद्रह फटाफट बड़ी खबरों को।
भूपेश सरोज में तकरार, पांडे ने दीपक को बताया बच्चा। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री Bhupesh Baghel और भाजपा उपाध्यक्ष एवं राज्यसभा सदस्य सरोज पांडे के बीच उपहास पर तकरार हो गई। दो दिन पहले सरोज ने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज को बच्चा कहा था। उनके बयान पर बघेल ने कहा कि दीपक बैज की शादी हो गई और उनके बच्चे भी हैं। सरोज पांडे की तो अभी शादी भी नहीं हुई है। सीएम बघेल के बयान को लेकर सरोज ने एक पत्र लिखा और उपहास उड़ाने पर माफी मांगने की मांग की है। सरोज के पत्र के बाद मुख्यमंत्री बघेल ने कहा कि उन्होंने हमारे प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष को बच्चा बोला। प्रियंका गांधी के चुनाव लड़ने पर बोले Bhupesh Baghel. छत्तीसगढ़ में इसी साल विधानसभा के चुनाव होने, प्रदेश में विधानसभा चुनाव की आहट के साथ चुनावी माहौल गर्म है। सीएम Bhupesh Baghel ने प्रियंका गांधी वाड्रा के चुनाव लड़ने को लेकर बयान दिया है। बघेल ने कहा कि प्रियंका गांधी को चुनाव लड़ने के लिए परिवार और पार्टी में आम सहमति चाहिए। उन्होंने कहा कि प्रियंका गांधी चुनाव प्रचार करने आई थी और आएंगी भी। प्रियंका गांधी अगर छत्तीसगढ़ से लोकसभा चुनाव लड़ेगी तो हम स्वागत करेंगे, यह हाईकमान को तय करना है। भूपेश बघेल मंत्रिमंडल के सभी मंत्रियों की टिकट पक्की। भूपेश बघेल कैबिनेट के सभी मंत्रियों की टिकट लगभग फाइनल है। इनमें से तीन से चार मंत्रियों की सीटों में परिवर्तन हो सकता है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पाटन से लड़ेंगे, वहीं उप मुख्यमंत्री टीएस सिंहदेव अंबिकापुर से, मंत्री ताम्रध्वज साहू दुर्ग ग्रामीण या बेमेतरा, मंत्री रविंद्र चौबे साजा, मंत्री मोहम्मद अकबर कवर्धा, मंत्री कवासी लखमा कोंटा, डॉक्टर शिवकुमार डहरिया आरंग या बिलाईगढ़ या सरायपाली से लड़ेंगे। सीएम Bhupesh Baghel का कमाल, छत्तीसगढ़ के सरकारी स्कूलों में बच्चे बोलने लगे फर्राटेदार अंग्रेजी। छत्तीसगढ़ के शासकीय अंग्रेजी माध्यम के स्कूल आदिवासी समाज के बच्चों के लिए वरदान साबित हो रहे हैं। प्रदेश की Bhupesh Baghel सरकार के प्रयास से वनांचल क्षेत्र के सबसे पिछड़े कहे जाने वाले बैगा आदिवासियों के बच्चों को भी पढ़ने आगे बढ़ने का बेहतर माहौल मिल रहा है। आर्थिक तौर पर कमजोर परिवार के प्रतिभाशाली बच्चों को जीवन की मंजिल हासिल करने का मौका मिल रहा है। गरीब घरों के ये बच्चे हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी माध्यम से भी शिक्षा हासिल कर रहे हैं। राम राज्य चाहिए तो राम सीता बनना होगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि अगर आप राम राज्य का सपना देख रहे हैं तो आपको राम और सीता बनना होगा। देश को विश्व गुरु बनाने के लिए उसी दिशा में कदम रखना होगा। राष्ट्रपति ने कहा कि हमारा देश नित्य नई ऊंचाइयों को छू रहा है, चाहे चांद पर तिरंगा लहराना हो या फिर विश्व स्तर पर खेलकूद में नए अध्याय लिखने हो। वहीं उन्होंने प्रतियोगी परीक्षा के स्टूडेंट्स की खुदकुशी करने के मामलों को लेकर भी चिंता जताई। राष्ट्रपति अपने दो दिवसीय छत्तीसगढ़ दौरे पर गुरुवार को रायपुर पहुंची हैं। छत्तीसगढ़ में बीजेपी को मिला सियासत का नया मुद्दा। छत्तीसगढ़ की सियासत में घपले घोटालों के साथ सट्टा के बाजार का महादेव ऐप भी नई धार के साथ सियासी हथियार बन रहा है। राज्य सरकार जहां केंद्र पर राजनीतिक लाभ के आरोप लगा रही है, तो वहीं भाजपा ने राज्य सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं। दरअसल महादेव एक बैटिंग ऐप है जिसकी शुरुआत कोरोना काल में छत्तीसगढ़ से हुई थी। धीरे धीरे यह देश के दूसरे राज्यों में पहुंच गया।
यह ऐसा ऐप है जिसमें संचालक पहले भाग लेने वाले को थोड़ी थोड़ी राशि जिताता है और जब वह बड़ी रकम लगाता है तो उसकी हार तय होती है। इसकी वजह है कि पूरा कमांड संचालक के पास होता है। छत्तीसगढ़ में नक्सलियों के सप्लाई नेटवर्क को ध्वस्त करने हुई बैठक। छत्तीसगढ़ में इस साल के आखिरी में विधानसभा चुनाव होना है। प्रदेश में अब चुनावी तैयारियां शुरू हो गई हैं। नक्सलियों के सप्लाई नेटवर्क को ध्वस्त करने चार प्रदेशों के अफसरों ने बैठक की है। साथ ही चुनाव से पहले सुरक्षा गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके अनुसार चुनाव के समय किसी भी नेता को हर एक कार्यक्रम के पहले जानकारी देनी होगी। जगदलपुर में चार राज्यों के वरिष्ठ पुलिस अफसरों ने बैठक की है। दरअसल नक्सलियों द्वारा विधानसभा चुनाव से पहले एक पर्चा जारी किया है। छत्तीसगढ़ में मेगा प्लेसमेंट कैंप का आयोजन। जिला रोजगार कार्यालय के माध्यम से जिले में मेगा प्लेसमेंट कैंप 2 सितंबर को सुबह साढ़े दस बजे से आयोजित है। इसमें 831 पदों पर भर्तियां की जाएंगी। मुख्य रूप से आईटीआई और डिप्लोमाधारी आवेदकों को नौकरी मिल सकेगी। संजय रूंगटा इंजीनियरिंग कॉलेज कोहका में प्लेसमेंट कैंप आयोजित किया जाएगा। आईजीकेवी रायपुर को मिला राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सम्मान। क्रॉप डॉक्टर 2.0 ऐप से मिलेगा स्मार्ट खेती को बढ़ावा। छत्तीसगढ़ इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय रायपुर को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार 2023 से नवाजा गया है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित क्रॉप डॉक्टर 2.0 ऐप विकसित करने के लिए नेशनल लेवल पर राष्ट्रीय ई गवर्नेंस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इस अवसर पर सीएम bhupesh baghel ने विश्वविद्यालय के कुलपति और विश्वविद्यालय टीम को बधाई और शुभकामनाएं दी हैं। इस एप्लीकेशन से स्मार्ट खेती को बढ़ावा मिलेगा। छत्तीसगढ़ के नहीं रहे वरिष्ठ कांग्रेस नेता इकबाल अहमद रिजवी। वरिष्ठ अधिवक्ता और छत्तीसगढ़ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता इकबाल अहमद रिजवी का निधन हो गया है। वे काफी दिनों से बीमार चल रहे थे। तबीयत खराब होने पर उनको एक निजी में भर्ती कराया गया था, जहां उन्होंने आज अंतिम सांस ली। इस आशय की जानकारी इकबाल अहमद रिजवी के भतीजे फराज अहमद रिजवी ने दी है। बता दें कि इकबाल अहमद अधिवक्ता थे, इसके साथ ही रायपुर के डिप्टी मेयर रह चुके थे। वहीं मध्य प्रदेश में एमपी पाठ्य पुस्तक निगम के चेयरमैन भी रह चुके हैं। एनटीपीसी ने लारा बिजली परियोजना में किया विस्तार, पंद्रह करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव को दी मंजूरी। देश की सबसे बड़ी बिजली उत्पादक कंपनी एनटीपीसी ने एक बड़ा फैसला लिया। बोर्ड ने Lara super thermal power project के दूसरे चरण के लिए निवेश प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है, जिसे पंद्रह करोड़ निन्यानवे लाख रुपए की अनुमानित लागत से बनाया जाना है। एनटीपीसी ने एक नियामक फाइलिंग में कहा कि निदेशक मंडल ने Lara super thermal power project stage second के लिए पंद्रह करोड़ निन्यानवे लाख रुपए के निवेश को मंजूरी दे दी है। आज को लॉन्च होगी मेरा बिल मेरा अधिकार पहल। ग्राहकों की तरफ से सभी खरीदारी के लिए बिल मांगने को प्रोत्साहित करने के मकसद के लिए सरकार यह पहल लेकर आ रही है। शुरुआती दौर में यह पहल असम, गुजरात और हरियाणा राज्यों में शुरू की जाएगी। इसके अलावा इस केंद्र शासित प्रदेश पौंडीचेरी, दमन और दीव और दादरा और नगर हवेली में भी शुरू किया जाएगा। बता दें कि इस योजना को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की तरफ से शुरू किया जाएगा।
केंद्र सरकार का बड़ा ऑफर, दो सौ रुपए की करे शॉपिंग, पाए एक करोड़ जीतने का अवसर। केंद्र सरकार एक सितंबर से मेरा बिल मेरा अधिकार नाम से एक goods and services tax scheme launch करने जा रही है, जिसके तहत ग्राहकों को करीब दो सौ रुपए की शॉपिंग करने पर करीब एक करोड़ रुपए तक के कैश प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। केंद्र ने कहा है कि वह सभी खरीद के लिए बिल मांगने वाले ग्राहकों की संस्कृति को प्रोत्साहित करने के लिए मेरा बिल मेरा अधिकार पहल शुरू करेगी और इस योजना के तहत हर तिमाही में एक करोड़ रुपए के दो बम्पर पुरस्कार दिए जाएंगे। एक देश एक चुनाव पर बिल ला सकती है मोदी सरकार। केंद्र सरकार ने 18 से 22 सितंबर तक के लिए संसद का विशेष सत्र बुलाया है। सूत्रों के अनुसार पांच दिन चलने वाली इस विशेष सत्र में सरकार एक देश एक चुनाव पर बिल ला सकती है। गौरतलब है कि इस बिल पर काफी समय से बहस चल रही है। वहीं इस बिल को लेकर कई राजनीतिक दल विरोध कर रहे हैं। नहीं हो पाएगा भारत पाक का मैच। एशिया कप में 2 सितंबर को भारत और पाकिस्तान के बीच मैच खेला जाना है, लेकिन मैच से पहले क्रिकेट फैंस के लिए बुरी खबर है। दरअसल इस मैच के दिन बारिश की आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार दोपहर तीन बजे से बादल मंडराने लगेंगे। इसके बाद शाम सात बजे से रात ग्यारह बजे तक भारी बारिश होने के आसार है। यह मैच श्रीलंका के पल्लेकेले इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। डेली खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।